Hello everyone और आप सभी के स्वाथ है आपके अपने चैनल The Mysterious World में जहांच के यूडियो में हम लोग जानेंगे एक सवाल का जवाब कि क्या ये दुनिया सच मुछ असली है या नहीं अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ये कैसा सवाल है ये दुनिया असली ही तो है ये पूरा दुनिया इसके सराउंडिंस इसमें रहने वाले लोड नकली कैसे हो सकते हैं लेकिन हर बार जो सामने दिखाई दे ज़रूरी नहीं है कि वही असली हो और कोई भी सवाल फालतु या बेतुका नहीं होता है अगर Albert Einstein ने इस universe के बार में सवाल नहीं पूछा होता तो आज हमनों को theory of relativity और black holes के बार में कुछ नहीं पता होता जब sir Isaac Newton के sir के उपर apple गिरा था तो अगर उन्होंने ये सवाल नहीं पूछा होता कि apple नीचे ही क्यों गिरा तो आज हमनों को gravitation के बार में कुछ भी नहीं पता होता तो इसलिए सवाल पूछना बहुत जरूरी है और आज की इस वीडियो के सवाल का जवाब जानने के लिए चलिए जूम करते हैं उन वीडियो गेम्स को जो की हम रोज खेलते हैं और जिनको हम जैसे ही हुमन्स ने डेवलप किया है अब वो वीडियो गेम्स भी तो है एक तरड़ा सिमुलेशन जिनने प्रोग्राम के थूँछ डेवलप किया रहे है लेकिन अगर कभी ऐसा होता है कि हम हुमन्स उन वीडियो गेम्स के अंदर चले जाएं तो हमें ऐसा लगे गा कि जैसे हम बिलकुल किसी अलत दुनिया में आ रहे हैं लेकिन कहीं न कहीं हम हुमन्स को पता है कि उन गेम्स को हमने ही डेवलप किया है तो वो दुनिया असली नहीं है बलकि वर्चुल है सो क्या ऐसा हो सकता है कि यह पूरा का पूरा अर्थ हम लोग का human life यह एट game हो जिसे develop किया है बहुत ही advanced alien प्रजाती ने सो यह जो पूरा concept है कि Earth एट video game है जिसे simulate किया है alien species ने इसी concept को कहते है matrix simulation concept और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इस concept पर विश्वास भी करते हैं और इस concept के उपर research भी कर रहे हैं और अगर ध्यान से देखा जाये तो कहीं न कहीं इस concept में सच्चाई भी है अगर आप देखे हम humans Earth के तो सबसे advanced सबसे intelligent species हैं लेकिन Earth से बाहर किया obviously Earth जो है वो पूरा एक universe का बहुत ही छोटा सा part है तो Earth से बाहर जो एकना बड़ा universe है कि हम लोग उसको explore नहीं कर पा रहे हैं हम लोग universe के बाहर में बहुत कम जानते हैं जो भी alien species है जिसने हमें simulate किया है वो शायद नहीं चाहता कि हम universe के बार में जादा जाने और उनके बारे में जादा जाने शायद इसलिए हम humans के लिए उन्होंने कुछ boundaries set किया है और हम उन boundaries के बाहर जाके explore नहीं कर सकते लेकिन कैस नम कलब यह है कि हम कभी अपने creators से नहीं मिल सकते उन creators से जिन्होंने इस पूरे world को assimilate किया है तो ऐसा नहीं है क्योंकि कही न कहीं अगर human चाहे तो वो कुछ भी कर सकता है और किसी भी video game में जो कि हम humans भी develop करते हैं उसमें कुछ ना कुछ glitch होते ही है तो यह जो earth नाम का video game है इसमें भी कुछ ना कुछ glitch जरूर होगा कुछ ना कुछ ऐसा loophole या wormhole होगा जिसका मदद से शायद हम सीधे उस alien प्रजाती के दुनिया में पहुँच जाएं बस जरूरत है कि हम में earth को ही अच्छे से explore करना हो रहा है जिसके मदद से हम उन creators थर बहुत सकते हैं और इस चीज़ में हमनों का सबसे powerful weapon होने वाला है human brain क्योंकि human brain का बहुत potential है और हमारे unconscious mind में भी बहुत सारे powers शेप हुए हैं बस जरूरत है तो उन powers को जगाने का और अपने potential को समझने का सो होसते है शायद आने वाले समय में हम में सही तो एक human ये प्रूफ कर दे कि matrix simulation सिर्फ एक imagination नहीं बल्कि एक reality है सो अभी के लिए स्वीडियो में इतने ही उमिट करता है अब सभी के वीडियो पसंद आया और वीडियो पसंद आया तो ये लाइक कीजे चैनल पर पहली बारा है तो चैनल पर सब्स्राइब करके नोडिक वेशन बेल को भी आन कर लिजेए